नमस्कार IPHI के यूट्यूब पे एक बार फिर आपका स्वागत है। पिछली वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि पैरामेडिकल क्या है, इसका स्कोप क्या है, इसकी अपॉर्चुनिटीज़ क्या है। आज हम डिस्कस करेंगे कि पैरामेडिकल में आपको कौन सा कोर्स करना चाहिए, बेस्ट क्या रहेगा और आगे जाके सैलरी आपको कितनी मिल सकती है। ये सब चीज़ें हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको इसलिए बताई जा रही हैं क्योंकि जब भी कोई स्टूडेंट्स अपने करियर के बारे में ऑप्शंस ढूंढता है तो उसे पहले यही डाउट्स आते हैं कि वो किस कोर्स को चुने, किस कोर्स में अपना आगे करियर बनाए, एम्प्लॉयमेंट आगे मिलेगी या नहीं, एम्प्लॉयमेंट मिलती भी है तो सैलरी क्या होगी, आगे कैसे ग्रो करेंगे। अब आप सबको पता ही होगा कि पैरामेडिकल या अलाइड हेल्थ सर्विस का काम होता है जो सपोर्ट करता है हमारी पूरी मेडिकल इंडस्ट्री को। बहुत ही मेन रोल प्ले करते हैं पैरामेडिक्स। अब पैरामेडिकल में कौन सा कोर्स आता है? कुछ कॉमन कोर्सेज एमएलटी यानी मेडिकल लैब टेक्नीशियन, इसमें आपने देखा होगा जैसे ब्लड टेस्ट होता है, यूरिन टेस्ट होता है, बॉडी फ्लूइड्स का टेस्ट होता है और पैथोलॉजिकल काम होता है, ये करते हैं मेडिकल लैब टेक्नीशियंस। अब बात करते हैं आरआईटी यानी रेडियोलॉजी एंड इमेजिंग टेक्नीशियन की, जिसमें x ray, CT scan, MRI, ECG ये सारी चीज़ों पे काम करना सिखाया जाता है। फिर आते हैं ऑपरेशन थिएटर टेक्नीशियन कोर्स पे, जो ऑपरेशन थिएटर को मेंटेन करते हैं, एनेस्थीसियोलॉजिस्ट को असिस्ट करते हैं, ऑपरेशन थिएटर में की रोल प्ले करते हैं। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट कोर्स होता है जिसको हम कहते हैं ऑप्टोमेट्री टेक्नीशियन, जिसमें कि सारा आइज से रिलेटेड जो भी प्रोसेस होता है, जैसे कि आई टेस्टिंग या फिर लेंस बनवाना या फिर अपने स्पेक्स बनवाना, ये सारा कुछ कवर होता है। इन सभी कोर्सेज में से हम अपना करियर चूज कर सकते हैं। पैरामेडिकल में सर्टिफिकेट कोर्सेज भी होते हैं, डिप्लोमा कोर्सेज भी होते हैं, ग्रेजुएशन एंड मास्टर्स कोर्सेज भी होते हैं। इन्हीं में से कई कोर्सेज बस डिप्लोमा तक ही होते हैं, काफ़ी कोर्सेज सर्टिफिकेट से लेकर डिग्री तक भी होते हैं। जैसे कि हमने आपको बताया कि पैरामेडिक्स एक बहुत मेन रोल प्ले करते हैं मेडिकल फील्ड में। Paramedical Courses को अभी उतना एक्सपोजर ना मिलने के कारण मार्केट में जितनी डिमांड है उतनी सप्लाई नहीं है, तो इसमें प्लेसमेंट आपको आसानी से मिल जाती है। पैरामेडिकल के सभी कोर्सेज में स्टार्टिंग में जब जॉब लगती है तो जैसा कॉमनली सबकी शुरुआत होती है वैसे ही इसमें भी आपको पंद्रह से बीस हज़ार में शुरुआत की सैलरी मिल सकती है। जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता जाता है वैसे वैसे आपकी सैलरी भी इंक्रीज होती जाती है और अच्छे कैंडिडेट के लिए सैलरी की कोई लिमिट नहीं होती। आप इंडिया से बाहर जाकर भी काम कर सकते हैं। बाहर कंट्रीज में आपको इससे थ्री टाइम सैलरी मिलती है। गल्फ कंट्रीज में इंडियन पैरामेडिक्स की डिमांड बहुत ज़्यादा है, जहाँ पे आपको वो यहाँ से फोर टाइम सैलरी ऑफर करते हैं।
तो पैरामेडिकल ऐसा फील्ड है जिसको आप बिना अपने फ्यूचर की चिंता किए चूज़ कर सकते हैं और आपकी मेहनत के हिसाब से आपको फल भी मिलता चला जाएगा। I hope आपके डाउट्स क्लियर हुए होंगे। आप अच्छे से देखिए कि कौन सा कोर्स में आपको इंटरेस्ट है, उसके लिए काम करिए और सक्सेस खुद आपके पास आती चली जाएगी। धन्यवाद।